क्या आपने कभी पिज़्ज़ा खाया है? अगर पिज़्ज़ा खाया है तो उसके साथ कोल्ड ड्रिंक तो पी ही होगी। और गर्मियों का मौसम भी आने वाला है और गर्मियों में सबसे ज़्यादा जो डिमांड होती है वो कोल्ड ड्रिंक की होती है। इसीलिए Mukesh Ambani ने कैंपा कोला, जो कि एक बहुत पुराना ब्रांड था, 70 और 80 में चलता था, उसको रीलॉन्च किया है। इस कैंपा कोला को जो ब्रांड है इसको Mukesh Ambani ने 22 करोड़ में खरीदा और 22 करोड़ में खरीदा इसलिए ताकि वो जो फॉरेन के जो प्लेयर हैं जैसे कोका कोला और पेप्सी, इनको वो टक्कर दे पाए। कैंपा कोला पुराने ज़माने में सबसे प्रसिद्ध ब्रांड था और ये सेवेंटीज़, एटीज़ और नाइन्टीज़ में भी काफ़ी तगड़े रूप में india की मार्केट में चलता था और लोग इसे पिया करते थे क्योंकि उस टाइम कोई फॉरेन प्लेयर नहीं था इंडियन मार्केट में। बट 1990 के बाद से कैंपा कोला की डिमांड घटने लगी क्योंकि फॉरेन प्लेयर जो है पेप्सी और कोका कोला इंडियन मार्केट में आने लगे और इवेंचुअली इनकी डिमांड घट गई और कैंपा कोला मार्केट से आउट हो गया। इसीलिए रिलायंस इंडस्ट्री ने Udaan के साथ टाई अप किया और Udaan जो कंपनी है वो रिलायंस कैंपा कोला को 50,000 रिटेलर और किराना स्टोर तक पहुंचाएगी और अगले दो महीने में एक लाख स्टोर तक पहुंचाएगी। Udaan कंपनी का नेटवर्क काफी बड़ा है और वह कोशिश करेगी कि कैंपा कोला को गांव तक पहुंचाया जाए। और जो कैंपा कोला है केवल तीन फ्लेवर में अभी आ रही है, cola flavour, orange flavour and clear lime flavour. तो ये तीन फ्लेवर हैं और ये 200 ml, 500 ml और 2000 ml में आएगी। अब वो दिन दूर नहीं जब कैंपा कोला, कोका कोला और पेप्सी जैसे प्रोडक्ट्स को पूरी टक्कर देगी और इंडियन मार्केट में पूरी तरीके से बढ़ चढ़ के रोल प्ले करेगी। कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताइए कि आपने भी कैंपा कोला का उपयोग किया है कि नहीं। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज सब्सक्राइब our YouTube.